हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रुचि अजय। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कोकोनट कुकीज़ की रेसिपी। ये कोकोनट कुकीज़ हमारी eggless cookies हैं विदाउट एनी एग। आप मेरी मेजरमेंट्स के हिसाब से एक बार बना के देखिए। ट्रस्ट मी, आप मार्केट की कुकीज़ लेना बंद कर देंगे और घर पे ही इन्हें बनाएँगे और बार बार बनाएँगे। तो चलिए जानते हैं इन्हें बनाना। इन्हें बनाने के लिए हम सबसे पहले लेंगे अनसॉल्टेड बटर, जिसे मैंने रूम टेम्परेचर पे लिया है 100 ग्राम। ये मेरे घर का अपना मक्खन है जो मैंने घर पे बनाया है। तो इसे आप कुछ देर पहले फ्रिज से निकाल लीजिए और जब ये सॉफ्ट हो जाए तब आप इसको यूज़ कीजिए। अब इसके अंदर मैं आधा कप चीनी नाप के लूँगी। तो आधा कप चीनी को पाउडर करके मैंने इसमें डाल दिया है। इसे आप हैंड ब्लेंडर या स्पून या स्पैचुला की हेल्प से मिक्स कर सकते हैं फॉर फ्यू मिनट्स, ताकि इस तरह से फ्लफ़ी हो जाए। अब इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच डाल दीजिए आप नमक का, और साथ ही डाल दीजिए one fourth teaspoon baking soda. नमक हम यहाँ इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारी मिठास जो है इस कुकी की अच्छे से खिल के आए। तो अब इसको आप अच्छे से बीट कीजिए और कुछ मिनट बीट करने के बाद आप इसके अंदर डाल दीजिए मैदा। इस तरह से सीव करके वन एंड हाफ कप मैदा लिया है मैंने। इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं बीटर का ही हेल्प ले रही हूँ, तो बीटर की हेल्प से मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब इसके अंदर हम वनीला एसेंस डालेंगे वन फोर्थ टीस्पून और साथ ही हम डाल देंगे डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि गरी का बुरादा 1.25 कप यानी कि एक कप और उसके साथ एक चौथाई कप। अच्छे से हम इसको मिक्स कर लेंगे अपने हाथों से। नेक्स्ट यहाँ पे मैंने कोई भी दूध या पानी का इस्तेमाल नहीं किया है, पर डिपेंडिंग अपॉन योर फ्लावर अगर आपको लगे तो आप इसके अंदर एक दो चम्मच दूध के यूज़ कर सकते हैं। पर अगर आप मेरी मेजरमेंट्स के हिसाब से जाएंगे तो इसमें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम एक अपनी ट्रे को, बेकिंग ट्रे को ग्रीस कर लेंगे इस तरह से ऑयल से। और ये जो हमने मिक्स बनाया है इसकी हम छोटी-छोटी बॉल्स लेंगे। देखिए इस साइज़ की हम छोटी बॉल्स लेंगे, जो एक बिल्कुल छोटा नींबू होता है ना उसके साइज़ की बॉल्स बनाएंगे हम। और इसको इस तरह से रोल आउट करने के बाद हम ड्राई डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि गरी के बुरादे में इस तरह से कोट कर लेंगे। और इसी तरह से बाकी सारे भी बनाएंगे और ट्रे पे रख देंगे। अब मैं इसे बेक करूंगी प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पे 20 से 22 मिनट के लिए। मैं एक माइक्रोवेव कन्वेक्शन मोड पे बेक करूंगी, तो आप अपने हिसाब से, अपने अवन के टेम्परेचर के हिसाब से आप टाइम रखें और 15 मिनट के बाद आप चेक करते रहें। तो एग्जैक्ट 22 मिनट्स के बाद मेरी कुकीज़ बेक हो चुकी हैं। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है इसका। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, बहुत अच्छा ब्राउन कलर आया है इसका। लाइट की वजह से थोड़ा इतना अच्छा ब्राउन कलर नहीं दिख रहा, पर ट्रस्ट में बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका। देखिए इस तरह की कलर है इस कुकीज़ का। तो ये बहुत ही अच्छी कुकीज़ बनी है। मैं आपको एक ब्रेक करके दिखाती हूँ कि कितनी अच्छी है ये।
तो देखिए परफेक्ट ब्राउन कलर है इसका और ये अंदर से बहुत ही अच्छी बनी है। आप जस्ट मुँह में आप डालेंगे तो आप कहेंगे कि मार्केट से भी बेहतर बनी है। तो आप इसे कम्प्लीटली ठंडा करके इस तरह से एयरटाइट कंटेनर में रख सकती हैं और ये काफ़ी टाइम तक आपकी आराम से सेव हो जाएंगी। तो आपको दिखाती हूँ मैं इसको भी ब्रेक करके जो मैंने एयरटाइट में रखी थी। तो ये अभी तक कितनी फ्रेश है और कितनी yummy बनी हुई है। तो I hope आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी बहुत पसंद आएगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिएगा। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.